All top secret cheat codes in Indian bikes driving 3D। तो guys Indian bikes driving 3D का नया अपडेट आ चुका है और इस नए अपडेट के अंदर हमें काफी सारे नए चीट कोड्स भी मिल चुके हैं और साथ ही हमें कुछ सीक्रेट RGS Tool की कमांड्स भी मिले हैं जिनके बारे में अब तक काफी सारे प्लेयर्स को पता नहीं चल पाया है। तो वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं और सारे चीट कोड्स को देख लेते हैं। लेकिन गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको दो चैलेंजेस दे रहा हूँ और उनमें से पहला चैलेंज ये है कि अगर आपको इनमें से कोई भी एक चीट कोड के बारे में पहले से ही पता था तो आपको वीडियो को लाइक करना है, और अगर आपको इनमें से किसी भी चीट कोड के बारे में पहले से ही पता नहीं था तो फिर आपको चैनल सब्सक्राइब कर देना है ताकि आप ऐसी ही और मजेदार वीडियोस को मिस ना कर सको। अभी जल्दी से बढ़ते हैं अपनी पहली चीट कोड की कैटेगरी की तरफ। ऑल राइट गाइस, तो सबसे पहले मैं आपको नए अपडेट वाले सारे व्हीकल्स के चीट कोड्स बता देता हूँ। तो उनमें से पहला व्हीकल होने वाला है एक नई कार जिसका नाम है निसान जीटीआर और इसका चीट कोड है थ्री डबल जीरो फाइव। और जैसे ही आप three double zero five dial करोगे तो आपके सामने निसान जीटीआर स्पॉन हो जाएगी। आप चाहो तो इसको किसी भी दूसरे कलर के अंदर भी पेंट कर सकते हो और साथ ही आप इसे फर्स्ट पर्सन मोड के अंदर भी चला सकते हो। उसके बाद है एक नई बाइक का चीट कोड और वो है वन टू वन जीरो। इसको डायल करने के बाद आपको एक नई बाइक मिलने वाली है जिसका नाम है के टी एम। फिर है फोर डबल जीरो और इससे आपको मिलेगी एक और नई बाइक जिसका नाम है जेड एक्स टेन आर। और ये दोनों बाइक्स गेम के अंदर पहले से ही थी, लेकिन इन दोनों बाइक्स के जो मॉडल थे उनको चेंज कर दिया गया है। तो गाइज ये थे नए व्हीकल्स जिन्हें इस अपडेट के अंदर ऐड किया गया है। लेकिन अब मैं आपको एक ऐसे प्लेस के बारे में बताने वाला हूं जिसे इस अपडेट के अंदर रिमूव कर दिया गया है और उसका नाम है कार शोरूम। और अब आपको कार शोरूम के प्लेस पर ये वाला नया कंस्ट्रक्शन एरिया देखने को मिल जाएगा जिसके अंदर आपको एक ड्रिफ्ट करने के लिए ट्रैक भी मिल जाएगा। और ये कंस्ट्रक्शन एरिया बहुत ही ज्यादा बड़ा है, तो आप अपनी कार को यहाँ पर लेकर आ सकते हो और इस ड्रिफ्टिंग ट्रैक पर अपनी कार के साथ आप ड्रिफ्ट भी कर सकते हो। चलो गाइस, ये सब तो थे नए अपडेट के अंदर ऐड किए गए व्हीकल्स और कुछ नए प्लेसेस। लेकिन अब मैं आपको Indian bikes driving 3D के अंदर जितने भी चीट कोड्स है उनके बारे में बताने वाला हूं और हम इन सारे चीट कोड्स को कैटेगरी वाइज देखेंगे। तो अपनी पहली कैटेगरी है गेम के अंदर की सारी बाइक्स के चीट कोड। तो पहली चीट कोड है सिक्स जीरो टू वन, इससे आपको एक सुपर स्प्लेंडर बाइक मिलेगी। फिर है फोर जीरो फाइव जीरो, ये है एक अपाचे बाइक का चीट कोड। उसके बाद है ट्रिपल नाइन, इससे आपको मिलेगी यामाहा वी मैक्स। फिर है ट्रिपल एट, ये है एक यामाहा एफ जेड टेन का चीट कोड। उसके बाद है ट्रिपल सेवन, इससे आपको मिलेगी डुकाटी बाइक। फिर है ट्रिपल सिक्स, ये है एक टी एन टी बाइक के लिए। उसके बाद है सिक्स ट्रिपल जीरो, इससे आपको मिलेगी एक सुपर बाइक जिसका नाम है ट्रोन बाइक। फिर है फोर डबल जीरो, ये है नई Z X ten R bike का चीट कोड। उसके बाद है डबल एट डबल एट, ये है Duke one two nine zero bike के लिए। फिर है डबल सेवन डबल सेवन और इससे आपको मिलेगी ड्यूक टू हंड्रेड बाइक। उसके बाद जब आप double five double five dial करोगे तो आपको मिलेगी एक स्पेशल बाइक जिसका नाम है घोस्ट राइडर बाइक। फिर है डबल जीरो वन फाइव और ये है यामाहा आर फिफ्टीन का चीट कोड। और उसके बाद है डबल जीरो डबल जीरो जो कि है हीरो प्लेजर का चीट कोड। फिर जब आप फाइव थाउजेंड डायल करोगे तो आपको मिलेगी एक पल्सर बाइक। उसके बाद है थ्री ट्रिपल जीरो, और इससे आपको एक Kawasaki Ninja H two R bike मिलने वाली है। फिर है सेवन ट्रिपल ज़ीरो और ये है एक हायाबुसा बाइक का चीट कोड। उसके बाद है नाइन ट्रिपल ज़ीरो, ये है एक बुलेट बाइक का चीट कोड। फिर जब आप double one nine zero dial करोगे तो आपको मिलेगी एक न्यू के बाइक। उसके बाद है फोर टू वन फाइव और इससे आपको एक ड्यूक बाइक मिलेगी। फिर जब आप वन टू वन ज़ीरो dial करोगे तो आपको मिलेगी एक और के बाइक। उसके बाद जब आप वन टू वन वन dial करोगे तो आपको एक पल्सर बाइक मिलने वाली है। फिर है डबल टू डबल टू और इस चीट कोड से आपको एक एटीवी मिल जाएगी। उसके बाद जब आप double one double one dial करोगे तो आपके सामने एक साइकिल स्पॉन हो जाएगी। फिर लास्ट बाइक का चीट कोड है डबल फोर डबल फोर और ये है एक और स्पेशल बाइक का चीट कोड जिसका नाम है cobra bike. All right guys, तो ये थी Indian bike driving three game के अंदर की सारी बाइक्स के चीट कोड्स और अब जल्दी से अपनी नेक्स्ट कैटेगरी की तरफ़ चलते हैं जो कि होने वाली है Game के अंदर की सारी कार्स के चीट कोड्स। तो इस कैटेगरी की पहली चीट कोड है ट्रिपल एट ज़ीरो, ये है एक हमर कार का चीट कोड। उसके बाद है थ्री वन डबल ज़ीरो, इससे आपको मिलेगी एक नई बोलेरो कार। फिर जब आप double two double four dial करोगे तो आपको एक सुपर कार मिलने वाली है जिसका नाम है सुपरा। उसके बाद है एट वन टू थ्री और ये भी एक सुपर कार का चीट कोड है जिसका नाम है मस्टैंग। और फिर जब आप double eight one two dial करोगे तो आपको मिलेगी एक और सुपर कार जिसका नाम है फरारी। उसके बाद है टू ज़ीरो टू ज़ीरो और ये है एक एसयूवी कार का चीट कोड जिसका नाम है एंडेवर। फिर जब आप one double zero one dial करोगे तो आपको मिलने वाली है एक लेजेंडर कार। उसके बाद थ्री ट्रिपल ज़ीरो और इससे आपको एक स्पेशल कार मिल जाएगी जिसका नाम है टार्जन। फिर जब आप फोर ट्रिपल ज़ीरो डायल करोगे तो आपको एक और सुपर कार मिल जाएगी जिसका नाम है पोर्श। उसके बाद है ट्रिपल थ्री और ये है एक स्कॉर्पियो कार का चीट कोड। फिर है ट्रिपल फोर और इस चीट कोड से भी आपको एक और स्कॉर्पियो कार मिल जाएगी जिसका नाम है स्कॉर्पियो एस इलेवन। उसके बाद जब आप वन थाउज़ेंड डायल करोगे तो आपको Game के अंदर एक फॉर्च्यूनर कार मिल जाएगी। उसके बाद है टू थाउज़ेंड जो कि है एक रोल्स रॉयस का चीट कोड। फिर है डबल सिक्स डबल सिक्स और इस चीट कोड से आपको एक रेंज रोवर कार मिल जाएगी। फिर जब आप एट हंड्रेड डायल करोगे तो आपको Game के अंदर एक हाइपर कार मिल जाएगी जिसका नाम है बुगाटी we to. उसके बाद है नाइन डबल ज़ीरो और ये है एक सुपर कार का चीट कोड जिसका नाम है कोनिग्सेग। फिर है 500 और ये है एक ऑडी कार का चीट कोड। उसके बाद जब आप double three double three dial करोगे तब आपको एक और सुपर कार मिल जाएगी जिसका नाम है लैम्बोर्गिनी। फिर जब आप 700 डायल करोगे तो आपको एक हाइपर कार मिल जाएगी जिसका नाम है लैम्बोर्गिनी we to. उसके बाद है 9090 और ये है एक मॉडिफाइड थार का चीट कोड। फिर है 9191 और इस चीट कोड से आपको एक नॉर्मल थार मिल जाएगी। तो गाइज ये थी Indian bikes driving three game के अंदर की सारी कार्स के चीट कोड्स और अब जल्दी से अपनी अगली कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं जो कि होने वाली है सारे ट्रक्स की चीट कोड्स। तो अपने पहले ट्रक का चीट कोड है वन टू वन टू, इससे आपको एक नॉर्मल ट्रक मिल जाएगा। उसके बाद जब आप zero one two one two dial करोगे तो आपको एक और ट्रक मिल जाएगा, लेकिन इस बार आपको उस ट्रक के पीछे एक ट्रेलर भी मिलने वाला है। उसके बाद जब आप फोर ज़ीरो फोर ज़ीरो dial करोगे तो आपको Game के अंदर एक आर्मी टैंक मिल जाएगा।
और जब आप double six double seven dial करोगे तो आपको Game के अंदर एक जेसीबी मिलने वाली है, जिसे आप पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हो। और लास्ट ट्रक का चीट कोड है सिक्स जीरो सिक्स और इससे आपको Game के अंदर एक फायर ट्रक देखने को मिल जाएगा। चलो गाइस, ये तो थे Game के अंदर के सारे ट्रक्स के चीट कोड्स। तो अभी जल्दी से मैं आपको सारे मॉन्स्टर ट्रक के चीट कोड्स भी बता देता हूँ। तो सबसे पहला मॉन्स्टर ट्रक का चीट कोड है जीरो नाइन जीरो नाइन जीरो और इससे आपको थार का मॉन्स्टर ट्रक मिल जाएगा। फिर जब आप जीरो थ्री हंड्रेड डायल करोगे तो आपको टार्जन कार का मॉन्स्टर ट्रक मिल जाएगा। उसके बाद है जीरो वन थाउजेंड और ये है फॉर्च्यूनर कार का मॉन्स्टर ट्रक। उसके बाद है zero double three double three और ये है लैम्बोर्गिनी कार का मॉन्स्टर ट्रक। फिर जब आप जीरो नाइन हंड्रेड डायल करोगे तो आपको कोनिग्सेग का मॉन्स्टर ट्रक भी मिल जाएगा। उसके बाद है जीरो सेवन हंड्रेड, ये है लैम्बोर्गिनी we to का मॉन्स्टर ट्रक। और जब आप जीरो वन हंड्रेड डायल करोगे तो आपको एक पुलिस कार का मॉन्स्टर ट्रक मिल जाएगा। उसके बाद है जीरो वन जीरो वन और ये है एक और पुलिस कार का मॉन्स्टर ट्रक। चलो गाइस, अब मैं आपको Game के अंदर जितने भी फ्लाइंग व्हीकल्स है उन सब के चीट कोड्स बता देता हूँ। तो पहला चीट कोड है ट्रिपल फाइव और ये है एक प्लेन का चीट कोड और ये प्लेन आपको एयरपोर्ट पर भी मिल जाएगा। फिर है एट थाउजेंड और इससे आपको Game के अंदर एक हेलीकॉप्टर मिल जाएगा। उसके बाद है थ्री टू जीरो और ये है एक जेट पैक का चीट कोड। फिर है थ्री थ्री जीरो, ये भी एक जेट पैक का चीट कोड है, लेकिन इस बार आपको एक मिनी जेट पैक मिल जाएगा। अभी जल्दी से Game के अंदर के सारे एनिमल्स के चीट कोड्स भी देख लेते हैं। तो पहला एनिमल का चीट कोड है फाइव जीरो फाइव जीरो और इससे आपको एक छोटा डायनासोर मिल जाएगा जिसका नाम है वेलोसिरैप्टर। फिर है टू हंड्रेड और इससे आपको Game के अंदर एक हॉर्स मिल जाएगा जिसे आप राइड भी कर सकते हो। उसके बाद जब आप 600 डायल करोगे तो आपको एक डॉग मिल जाएगा और इस डॉग को भी आप राइड कर सकते हो। उसके बाद जब आप 50 डायल करोगे तो आपको एक एनपीसी वेलोसिरैप्टर मिल जाएगा। फिर जब आप 51 डायल करोगे तो आप Game के अंदर एक टीरेक्स को स्पॉन कर सकते हो और ये टीरेक्स आपको जुरासिक पार्क के अंदर भी मिल जाएगा। उसके बाद है 52 और इससे आपको मिलेगा एक नया डायनासोर जिसका नाम है स्पाइनोसॉरस। और लास्ट वाला जो चीट कोड है वो है 53 और इससे आपको Game का सबसे बड़ा डायनासोर मिलने वाला है जिसका नाम है ब्रैकियोसॉरस। चलो गाइस, अभी जल्दी से मैं आपको Game के सारे फन एंड कैरेक्टर के चीट कोड्स भी बता देता हूँ। तो पहला चीट कोड होने वाला है 2030 और इससे आप Game के अंदर काफी सारे ज़ॉम्बीज को स्पॉन कर सकते हो। फिर है 2040 और इस चीट कोड को एक्टिवेट करने के बाद जो आपने Game के अंदर ज़ॉम्बीज को स्पॉन किया था तो आप इस चीट कोड को एक्टिवेट करने के बाद उन सारे ज़ॉम्बीज को डी स्पॉन कर सकते हो। उसके बाद जब आप one two three four five dial करोगे तो आप Game के अंदर बहुत सारे एनपीसीज को स्पॉन कर सकते हो। फिर है five four three two one और ये चीट कोड है Game के अंदर बहुत सारी एनपीसी कार्स को स्पॉन करने के लिए। उसके बाद जब आप डबल जीरो डायल करोगे तो आपको एक फ्यूल टैंक मिल जाएगा। उसके बाद जब आप जीरो डायल करोगे तो आप Game के अंदर बहुत सारे गैस टैंक्स को स्पॉन कर सकते हो। फिर है वन टू वन फाइव और इस चीट कोड को एक्टिवेट करने के बाद आप सुपर जंप लगा सकते हो। उसके बाद जब आप one two one six dial करोगे तो आप अल्ट्रा सुपर जंप लगा सकते हो। फिर जब आप double one two zero dial करोगे तो आपका कैरेक्टर आसमान के अंदर पहुंच जाएगा और फिर वहां से वो जंप कर देगा। उसके बाद जब आप ट्रिपल वन टू डायल करोगे तो Game का जो टाइम होता है वो स्लो हो जाएगा। फिर जब आप seven double one two dial करोगे तो Game के अंदर मून ग्रेविटी एक्टिवेट हो जाएगी। चलो गाइस, अभी जल्दी से RGS Tool के सारे कमांड्स को भी देख लेते हैं। तो RGS Tool का पहला कमांड है आपके फोन का कलर चेंज करने के लिए और इसे करने के लिए आपको अपना फोन ओपन करना है और उसके बाद आपको RGS Tool ओपन करना है और उसके अंदर आपको लिखना है फ़ोन कलर और उसके आगे आपको अपने फ़ोन जिस भी कलर के अंदर पेंट करना है उस कलर को आपको यहाँ पर लिख देना है और सेव कर देना है। और जैसे ही आप इस कमांड को सेव करोगे तो आपके फ़ोन का कलर उसी कलर के अंदर चेंज हो जाएगा। RGS Tool का दूसरा कमांड है Game के अंदर फाइटर जेट्स को स्पॉन करने के लिए और ये करना बहुत ही ज्यादा सिंपल है। आपको बस अपना RGS Tool ओपन करना है और उसके अंदर आपको लिखना है JET और सेव कर देना है।
और इसके
थोड़े से टाइम बाद ही आपको आसमान के अंदर फाइटर जेट्स देखने को मिल जाएंगे। और आप जितनी ज्यादा बार JET लिखकर सेव करोगे तो Game के अंदर उतने ही फाइटर जेट्स स्पॉन होते जाएंगे।
और
RGS Tool का अगला कमांड है अपने हाउस का कलर चेंज करने के लिए और ये करना भी बहुत सिंपल है। आपको बस RGS Tool ओपन करना है और उसके अंदर आपको लिखना है हाउस कलर और इसके आगे आपको अपना फेवरेट कलर या फिर आपको अपने हाउस जिस भी कलर के अंदर पेंट करना है उस कलर को यहाँ पर लिख देना है और सेव कर देना है। और जैसे ही आप इस कमांड को सेव करोगे तो आपका हाउस उसी कलर के अंदर पेंट हो जाएगा। और इसकी खास बात यह है कि आप अपना हाउस लिटरली RGB कलर के अंदर भी पेंट कर सकते हो। अगला RGS Tool का कमांड है एक फन कमांड और इस फन कमांड को ट्राई करने के लिए आपको कंस्ट्रक्शन वाले एरिया के पास आ जाना है और उसके बाद आपको इस वाले कंटेनर के पास आ जाना है। फिर आपको अपना RGS Tool ओपन करना है और उसके अंदर आपको लिखना है रोल ऑन और जैसे ही आप रोल ऑन लिखकर सेव करोगे तो आपके सामने वाला ये इतना बड़ा कंटेनर गोल गोल घूमने लग जाएगा और आप इसे बंद भी कर सकते हो। और ये करने के लिए आपको RGS Tool के अंदर रोल ऑफ लिखकर सेव कर देना है और ये कंटेनर घूमना बंद कर देगा। RGS Tool का अगला कमांड आप अपने न्यू हाउस के अंदर यूज कर सकते हो। आपको बस अपने बेड के पास आ जाना है और ये जो फैन आपको दिख रहा है आप इस फैन को ऑन भी कर सकते हो। तो ये करने के लिए आपको RGS Tool ओपन करके उसके अंदर लिखना है फैन ऑन और सेव कर देना है। और जैसे ही आप इस कमांड को सेव करोगे तो ये फैन घूमना शुरू कर देगा और इसे अगर आपको टर्न ऑफ करना है तो आपको RGS Tool के अंदर फैन ऑफ लिखकर सेव कर देना है। ये फैन उसी वक्त घूमना बंद कर देगा। उसके बाद जब आप RGS Tool के अंदर हाई लिखकर सेव करोगे तो RGS Tool आपको फिर से हाई लिखकर रिप्लाई करेगा। RGS Tool का अगला कमांड आपको बहुत ही काम आने वाला है क्योंकि इस कमांड से आप Game के अंदर कहीं पर भी टेलीपोर्ट हो सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं ट्रेन स्टेशन पर आ चुका हूं और अब मैं RGS Tool ओपन करके इसके अंदर लिखने वाला हूं SAVE और इस कमांड को मुझे सेव कर देना है। फिर जब मैं Game के अंदर रिस्पॉन हो जाऊंगा तो मुझे ट्रेन स्टेशन पर कार लेकर जाने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है क्योंकि अब मैं RGS Tool की मदद से सीधा ही ट्रेन स्टेशन पर टेलीपोर्ट हो सकता हूँ। और ये करने के लिए मुझे बस RGS Tool ओपन करना है और उसके अंदर लिखना है LOAD और सेव कर देना है और मैं पहुंच चुका हूँ सीधा ही ट्रेन स्टेशन पर। RGS Tool का अगला कमांड होने वाला है Game के अंदर हेलीकॉप्टर्स को स्पॉन करने के लिए और ये कमांड इस नए अपडेट के अंदर ही ऐड किया गया है। आपको बस RGS Tool ओपन करना है और उसके अंदर लिखना है हेलीकॉप्टर और सेव कर देना है। और जैसे ही आप इस कमांड को सेव करोगे तो आपको Game के अंदर बहुत सारे हेलीकॉप्टर्स उड़ते हुए मिल जाएंगे। RGS Tool का आखिरी कमांड है AIM यानी कि एम और इस कमांड को सही से यूज करने के लिए आपको सबसे पहले एक स्पाइनोसॉरस को स्पॉन कर देना है। उसके बाद आपको RGS Tool ओपन करके उसके अंदर लिखना है AIM और सेव कर देना है। फिर आपको किसी भी एक एनपीसी के ऊपर फायर करना है और आपका स्पाइनोसॉरस उस एनपीसी को वहीं पर मार देगा। और आप चाहो तो इस स्पाइनोसॉरस के ऊपर भी फायर कर सकते हो और ये स्पाइनोसॉरस अपने आप को ही मार देगा। ऑलराइट गाइस, तो ये थी Indian bikes driving 3D game की सारी नई और पुरानी चीट कोड्स और साथ ही मैंने आपको RGS Tool के सारे कमांड्स के बारे में भी बता दिया है। तो अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करना और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाकी अगर आपको Indian bikes driving 3D का टॉप सीक्रेट जानना है तो ये जो स्क्रीन पर आपकी वीडियो आ रही है इसके ऊपर अभी क्लिक करो और उस सीक्रेट के बारे में जान लो।